HELLO FRIENDS, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with SANGEETA में मैं संगीता स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है इसमें हम लोग western sociological thinker JAQUES DERRIDA ji की Biography तथा उनको थ्योरी को देखेंगे। ये जो थ्योरी है ये तो ऐसे अगर आप यूजीसी नेट का सिलेबस देखिएगा तो उसमें डायरेक्ट इनसे लेकर क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, लेकिन प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस आप देख लो तो इसमें उनसे रिलेटेड जो थ्योरी है वो आता ही है। jacques derrida की जो थ्योरी है उसे DECONSTRUCTION THEORY बोला जाता है। इसी से रिलेटेड इन्होंने और दो थ्योरियों को दिया है। तो चलिए आज की क्लास को लेट ना करते हुए हम लोग इनके Biography तथा थ्योरी को देखते हैं। किन्हीं भी थिंकर की थ्योरी को जानने से पहले उनकी हमें Biography जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो jacques derrida जी की थोड़ी सी हम लोग Biography देख लेते हैं। इनका जन्म 15 जुलाई 1930 को हुआ था और इनकी मृत्यु की बात की जाए तो इनकी मृत्यु अक्टूबर 2004 में हुई थी। jacques derrida जी का जन्म अल्जीरिया में हुआ था तथा इनकी मृत्यु फ्रांस के पेरिस में हुई थी। jacques derrida जी अल्जीरिया में जन्मे एक फ्रांसीसी दार्शनिक थे जिन्होंने विरचना, जिसे DECONSTRUCTION THEORY बोला जाता है, इसके लिए उन्होंने कार्य किया है, बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य किया है। साथ ही साथ इन्होंने लेखन के क्षेत्र में भी बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। उनके साहित्यिक और यूरोपीय दर्शन पर बहुत ही ज़्यादा गहन प्रभाव था, जिसके कारण उनकी जो पुस्तक थी ऑफ ग्रामेटोलॉजी, इसमें उन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण अपने सिद्धांतों का प्रतिपादन किया था। तो इनकी जो थ्योरी आई थी वो ट्वेंटियथ सेंचुरी में आई थी। इनकी कुछ इम्पोर्टेंस बुक्स की तरफ हम लोग देख लेते हैं। तो इनकी जो इम्पोर्टेंट, ऐसे तो jacques derrida जी ने बहुत सारे पुस्तकों की रचना की थी, लेकिन जिन पुस्तकों के बारे में आपका नेट के एग्जाम में पूछा जाता रहा है और पीजीटी के एग्जाम में पूछा जा सकता है, उसे हम मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ। तो इनकी पहली पुस्तक थी लिटरेचर एट ला डिफरेंस, इसकी रचना इन्होंने 1967 में की थी। सेकंड इनकी बुक थी मार्जिन ऑफ फिलोसफी, इसकी रचना इन्होंने 1972 में की थी। ऑफ ग्रामेटोलॉजी भी की रचना इन्होंने 1967 में की थी। एक और इनकी पुस्तक थी ग्लास, इनकी संरचना इन्होंने 1974 में की थी। इनकी नेक्स्ट पुस्तक थी archive fever, इसकी रचना इन्होंने 1995 में की थी।
इनकी नेक्स्ट बुक जो बुक है वो है स्पेक्टर्स ऑफ मार्क्स। इसकी रचना इन्होंने 1993 में की थी। इनकी और भी जो पुस्तकें हैं वे है speech and phenomena and other space और राइटिंग डिफरेंस। एक और पुस्तक की इन्होंने रचना की थी truth in painting. Truth in painting में इन्होंने अपने जो थ्योरी थी लोग लोगोसेंट्रिज्म, इसके संदर्भ में इन्होंने बताया था। तो चलिए इनकी हम लोग थ्योरी को देखते हैं। तो jacques derrida जी ने तीन प्रकार की थ्योरी का वर्णन किया था। इनकी पहली थ्योरी थी DECONSTRUCTION THEORY, इसी से रिलेटेड इनकी नेक्स्ट थ्योरी थी ग्रामेटोलॉजी थ्योरी, और इसी से ही रिलेटेड इनकी जो थ्योरी थी वो थी लोगोसेंट्रिज्म। तो चलिए एक एक करके इनकी थ्योरी को हम लोग देखते हैं और मैं आपको बहुत ही कम शब्दों में इनकी थ्योरी को बताने का कोशिश करूँगी जिससे आप लोगों को अच्छे प्रकार से समझ में आ जाए। तो इनकी जो पहली थ्योरी थी DECONSTRUCTION THEORY, DECONSTRUCTION, कंस्ट्रक्शन का तात्पर्य क्या होता है कि कोई भी चीज़ को बनाना, और डी जब लग जाता है मतलब उसको हम लोग तोड़ रहे हैं, उस कंस्ट्रक्शन को तोड़ के फिर से उसको जो नया रूप दे रहे हैं उसे बोला जा रहा है DECONSTRUCTION THEORY. अगर आप इसको बहुत ही सरल शब्दों में समझें तो इसका अर्थ यही होता है। इस थ्योरी को उन्होंने 1960 में स्टार्ट किया था और उनके साथ जो उनके सहयोगी थे वे थे लूसी इरिगेरी, जियोफेरी हार्टमैन, और उन्होंने जो पुस्तक में इसकी वर्णन किया था वो था the random play of signifiers और the transcendental signifier. इसमें इन्होंने DECONSTRUCTION THEORY के लेकर अपनी थ्योरी जो थी वो दी थी। तो DECONSTRUCTION THEORY का तात्पर्य क्या हो गया कि भाषा को तोड़ तोड़ कर या स्थगित कर समझना। मान लीजिए कि उन्होंने जो jacques derrida थी उन, उन्होंने माना कि अगर हमें संरचना को समझना है, संरचना के पीछे अर्थ को समझना है, संरचना की भाषा को समझना है पूरे क्लियर तौर पे, तो हम लोग को क्या करना होगा, भाषा को माध्यम बनाना होगा। और भाषा क्या होती है, अस्थिर होती है, अस्पष्ट होती है, यानी कि ये पूरी तरह से क्लियर भाषा हमारी नहीं होती है, क्योंकि इसका अगर अर्थ देखें तो अलग-अलग जगहों पर जो भाषा का रूप है वो बदलता जाता है, भाषा के जो माध्यम है इसके अर्थ को में बदलाव आ जाता है। और इसे अच्छे प्रकार से समझना या जानना हो, हम कोई भी टेक्स्ट को लेते हैं तो उसे समझने के लिए क्या करते हैं, उस टेक्स्ट को तोड़ तोड़ कर जब हम उसे समझते हैं, यानी भाषा को तोड़ तोड़ या स्थगित कर कर समझना, वही क्या होता है, DECONSTRUCTION THEORY होता है। यानी किसी भी शब्द को वास्तविक अर्थ को जानने के लिए हमें उसे तोड़ तोड़ कर समझना होगा, तभी हमें उसका रियल अर्थ को पता चलेगा।
तो इसी के लेकर उन्होंने उनकी जो नेक्स्ट थ्योरी थी ग्रामेटोलॉजी, इसमें इन्होंने बताया कि अगर हमें भाषा का रियल अर्थ जानना है तो इसके संदर्भ के अर्थ को हमें खोजना होगा। जैसे भाषा जो बोली जा रही है वो किस अर्थ में बोली जा रही है, उसकी जो प्रक्रिया है, जो ग्रामर है वो किस अर्थ में है, इसको जानने के लिए हम लोग ग्रामेटोलॉजी जो थ्योरी है उसका प्रयोग करते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि भाषा के अर्थ को संदर्भ में, वो जो जिस संदर्भ में बोला जा रहा है उस संदर्भ में हमें समझना होगा। तीसरी इनकी जो थ्योरी थी जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है लोगोसेंट्रिनिज्म। लोगों यानी कि जो पीपल हैं उनके बारे में बोला जा रहा है और सेंट्रिज्म मतलब सेंटर में रखकर, पीपल को सेंटर में रख के। jacques derrida जी के अनुसार जो अभी का समय था, वर्तमान समय था, इसमें लोगों की जो भावनाएं हैं, उनका जो प्रतिनिधि फीलिंग्स है वो क्या कर रहा है, पूरा प्रतिनिधि कर रहा है किसका, उनके फीलिंग्स का, वो अपने फीलिंग्स के माध्यम से बता रहे हैं। तो कैसा बता रहे हैं, तो इसके एग्जाम्पल के इन्होंने ड्रामा को लिया है, प्ले को लिया है कि ये ड्रामा प्ले क्या है, ये प्रतिनिधित्व करती हैं, ये ओरिजिनल नहीं होते हैं। ये क्या करते हैं, दूसरे को हमारे फीलिंग्स, हमारे इमोशन को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें उन्होंने बताया कि जैसे हम लोग कोई ड्रामा करते हैं, आप रामायण का ड्रामा ड्रामा ले लीजिए, तो जो राम बनते हैं, जो सीता बनते हैं, वो तो रियल में राम सीता नहीं होते हैं। वो क्या करते हैं, जो उन जो रियल राम सीता थे उनके इमेज को रिप्रेजेंट करते हैं, उनके फीलिंग्स को, इनके इमोशंस को बताया जाता है। या फिर हम भी कोई नाटक खेलते हैं या रंगमंच करते हैं या लघु जो हमारे स्किट होते हैं वे करते हैं, तो वो हमारे जो फीलिंग्स, हमारे इमोशंस हैं, हमारे जो नेचर है उसको क्या करता है, रिप्रेजेंट करने का एक माध्यम होता है। इसी का लेकर उनकी जो एक पुस्तक थी ट्रुथ इन पेंटिंग, इसमें उन्होंने बताया कि जो पेंटिंग है, जो पेंट किया जा रहा है, पेंट का जो अर्थ है वो क्या है, शब्द को केंद्र में रखकर एक चित्रों के माध्यम से जो व्यक्ति की अभिव्यक्ति होती है, उसमें उन्होंने बताया कि जो चित्र के पीछे जो सच छुपा हुआ है, तो वो सच क्या है, वो लोगों का इमोशंस है, उसके फीलिंग्स है, उसको वो जो व्यक्ति है वो क्या करता है, अपने चित्रों के माध्यम से प्रदर्शित करता है। कोई भाषा के माध्यम से करता है, कोई ड्रामा के माध्यम करता है, कोई अर्थ को संदर्भ में खोज के करता है, कोई पेंटिंग के माध्यम से करता है। तो यही था jacques derrida जी का DECONSTRUCTION THEORY. I hope आपको अच्छे प्रकार से ये समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये क्लास हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें तथा मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो प्लीज़ कमेंट करें, क्योंकि कमेंट देखने से मुझे भी मोटिवेट होती है, मैं भी मोटिवेट होती हूँ तथा मुझे भी जानकारी होती है कि आप तक मेरी जो बात है वो पहुँच रही है। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।